नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन है। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे राजस्थान जीके नहीं बल्कि भारत जीके। भारत जीके पढ़ेंगे दोस्तों। राजस्थान जीके का जो टॉपिक है कंप्लीट, सुबह का कंप्लीट नहीं हुआ था तो कल सुबह कंप्लीट करने के बाद उसकी प्रश्नोत्तरी की जाएगी। अब दोस्तों आज है जो आपके लिए लेकर आया हूं भारत जीके, जो कि पीटीटी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है, सिलेबस का मोस्ट इंपोर्टेंट है, जो भारत जीके से काफी प्रश्न है जो पूछे जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो कंप्लीट अवश्य देखना और आप चैनल पर पहली बार है तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर दीजिए। और दोस्तों पहले प्रश्न शुभारंभ करते हैं और पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर कि नवपाषाण काल में दक्षिण भारतीय किसानों द्वारा उगाई गई सबसे पहली फसल जो थी वो कौन सी थी? दोस्तों बिल्कुल एज जो मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, देखते हैं कितने जवाब बनते हैं। हाँ जी, तो बिल्कुल है जो यहाँ पर एक ऑप्शन, ए ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा, रागी। बिल्कुल दोस्तों रागी जिसे मिलेट भी कहा जाता है। तो दोस्तों ये है जो नवपाषाण काल में दक्षिण भारतीय किसानों द्वारा पहली उगाई गई फसल थी। चलिए दोस्तों जिन्होंने रागी चुना बिल्कुल सही आंसर है। चलिए आगे के प्रश्न की अगर बात करें तो चावल की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य मिलता है। दोस्तों भारत जी के है ना जो अपन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न पढ़ेंगे और है जो दोस्तों ये प्रश्नोत्तरी में पढ़ेंगे, ठीक है। तो है जो दोस्तों थ्योरी नहीं पढ़ेंगे, प्रश्नोत्तरी पढ़ेंगे। आपके है जो कोशिश करूंगा कि आपका भारत जी के भी प्रश्नोत्तरी के माध्यम से क्लियर करवा दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों इसका आप सही जवाब कौन सा हो जाएगा? भारत की खेती का प्राचीनतम साक्ष्य मिलता है। हाँ जी, तो इसका सही जवाब बिल्कुल है जो कोल्डी हवा है। कौन सा है? कोल्डी हवा। बिल्कुल जिन्होंने कोल्डी हवा चुना बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट की अगर बात करें तो प्रश्न आता है मानव द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया गया था? हाँ जी, तांबा, लोहा, सोना या फिर कांचा। तो दोस्तों बिल्कुल है जो तांबा हो जाएगा। यहाँ पर प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ते हुए दोस्तों आपको जवाब भी देने हैं और यदि आपको पता नहीं है तो जरूर है जो अपने दिमाग में सेट कर लीजिएगा, इसे याद कर लीजिएगा। साथ साथ मानव द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया गया था? दोस्तों कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों ये ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा तांबा। चलिए अगले प्रश्न की अगर बात करें तो कपास का प्रथम प्रमाण कहां पर मिला था दोस्तों? सभी जवाब दीजिए, बड़े आसान और इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इमाम गांव या मेहरगढ़ या फिर सी ऑप्शन प्रतापगढ़ या भीमबेटका। बिल्कुल बी ऑप्शन होगा यहां पर सही, मेहरगढ़। मेहरगढ़ से कपास का पहला प्रमाण मिला था। अच्छा दोस्तों नेक्स्ट अगले प्रश्न की बात करें तो नखलिस्तान या सिंध का भाग कौन सा कहलाता था? कौन सा भाग? नखलिस्तान या सिंध का भाग किसे कहा गया? हड़प्पा को या मोहनजोदड़ो को या चौदड़ो को या सुरकोटड़ा को? बिल्कुल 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 है जो मोहनजोदड़ो हो जाएगा बिल्कुल।
तो यहाँ पर है जो पांचवें प्रश्न का जवाब है जो बिल्कुल सही है, जोधड़ो, मोहनजोदड़ो को नखलिस्तान और सिंध का बाग भी कहा गया है। दोस्तों जो भी पीटीटी की तैयारी करते हैं उनके लिए मैं बता दूं, एक है जो आज वीडियो अपलोड की थी दिन में दो बजे दोस्तों, सिलेबस की वीडियो अपलोड की थी और किसी ने वो सिलेबस नहीं देखा है तो अवश्य देख लीजिएगा, ताकि आपके जो आपको पता चले कि, कि कौन से सिलेबस, देखिए सिलेबस के कौन से टॉपिक से है जो प्रश्न पूछे जाते हैं और कितने नंबरों के पूछे जाते हैं ना, तो दोस्तों जरूर ध्यान में रखें। अच्छा, नर्तकी की कांस्य की मूर्ति किस स्थान, स्थल या स्थान से प्राप्त हुई थी? तो दोस्तों यहाँ पर मोहनजोदड़ो है, हड़प्पा है, समुद्रो है और लोथल है। तो यहाँ पर बिल्कुल ये ऑप्शन जिन्होंने चुना बिल्कुल मोहनजोदड़ो है जो सही उत्तर हो जाएगा। बिल्कुल दोस्तों आज की जो है ये क्विज है भारत जीके की, और दोस्तों पीटीटी में भारत जीके और दैनिक विज्ञान भी पूछा जाता है, यह अवश्य ध्यान रखें। और दोस्तों आपको तैयारी भी करनी होगी इसकी। और इसमें बता दूं राजस्थान जीके, भारत जीके और दैनिक जो विज्ञान, ये तीनों कॉमन पूछे जाते हैं दोस्तों। यदि 50 प्रश्न तीनों के आते हैं तो इस 50 में तीन का आप है जो डिवाइड कर दीजिए, इस प्रकार से इसमें प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगर बात करें तो सैंधवकालीन तथ्यों में से कौन सा तथ्य असंगत है? बिल्कुल है जो पवित्र वृक्ष पीपल, पवित्र पशु गाय, पवित्र पक्षी बतख या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों यहाँ पर है जो पवित्र पशु का है जो बिल्कुल बता रखा है, बी ऑप्शन बिल्कुल है जो सही आंसर हो जाएगा। सैंधवकालीन जो तथ्य मिले ना उनमें से है जो ये तथ्य असंगत है, बाकी पवित्र वे पीपल को पवित्र वृक्ष मानते हैं, पवित्र पक्षी बत्तख को मानते हैं, पवित्र पशु गाय को नहीं मानते हैं। चलिए दोस्तों आगे अगर बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, सिंधु सभ्यता की खोज का श्रेय किसे जाता है? किसे जाता है या किसे दिया जाता है? दयाराम साहनी या सर जॉन मार्शल या बी के थापर या माधव स्वरूप वत्स को? तो दोस्तों बिल्कुल है जो सभी ने जो चुना है ना ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, राय बहादुर दयाराम साहनी को इसका श्रेय जाता है। नेक्स्ट प्रश्न आता है, सिंधु लिपिक युक्त मुद्रा कहां से प्राप्त हुई? दोस्तों बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सिंधु लिपिक युक्त मुद्रा है जो कहां से प्राप्त हुई? और सभी जवाब देवे, नाइन्थ का सही जवाब देवे सभी। बिल्कुल है जो राखी गढ़ा, राखी गढ़ा बिल्कुल दोस्तों सही आंसर है, राखी गढ़ा जिन्होंने चुना है तो बिल्कुल सही आंसर है। दोस्तों सभी जवाब देने की कोशिश करें, सभी जवाब नहीं दे रहे हैं। दोस्तों यदि आपने भारत जी के पढ़ा है तो है जो आपके बिल्कुल सही होने के चांस रहेंगे। यदि आपने नहीं भी पढ़ा है तो जवाब तो जरूर दे सकते हैं ना इसमें, तो, तो भी है जो आपका है जो दोस्तों कॉन्फिडेंस का आपका पता चलेगा कि आप है जो कितने प्रश्न है जो सही कर पा रहे हैं। हाँ जी, तो सिंधु वासियों द्वारा सर्वाधिक प्रयुक्त धातु कौन सी थी दोस्तों?
दोस्तों यहाँ पर है जो सिंधु वासियों द्वारा सर्वाधिक प्रयुक्त धातु कौन सी थी, तथ्यों के अनुसार बताना है आपको। और बिल्कुल है जो थ्री ऑप्शन जिसे कहते हैं सी ऑप्शन, वो सही आंसर हो जाएगा, कांचा है जो सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे अगर बात करें तो ग्यारह नंबर प्रश्न आता है, सिंधु सभ्यता की महत्वपूर्ण विशेषता जो थी वो है जो कौन सी थी? दोस्तों आर्थिक जीवन, नगर नियोजन या सामाजिक दशा या धार्मिक जीवन। तो बिल्कुल है जो यहां पर हो जाता है नगर नियोजन। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे अगर बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, सिंधुवासी धार्मिक थे, ये किस साक्ष्य द्वारा प्रमाणित नहीं होता है? सिंधुवासी धार्मिक थे तो किस से है जो साक्ष्य से प्रमाणित नहीं होता है कि धार्मिक थे? बिल्कुल है जो यहां पर धार्मिक स्थल मिले हैं। तो दोस्तों यहां पर है जो बिल्कुल है जो सी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट अगर बात करें तो सिंधुवासी किसकी उपासना नहीं करते थे दोस्तों? बिल्कुल यहां पर सभी जवाब दे, प्रकृति देवी की करते थे, स्वास्तिक चिन्ह करते थे, मातृ देवी की करते थे, तो है जो किसकी, विष्णु की नहीं करते थे दोस्तों। बिल्कुल है जो यहाँ पर जिन्होंने चुना विष्णु बिल्कुल सही उत्तर है। चलिए दोस्तों आगे की अगर बात करें तो सिंधु कालीन सूती वस्त्र के एक टुकड़े का साक्ष्य प्राप्त हुआ है, तो है जो कौन से कहां से हुआ ये बताना है आपको, सभी जवाब दीजिए। मोहनजोदड़ो से या लोथल से या मुंडी से, मुंडी से या फिर मेहरगढ़ से। बिल्कुल है जो यहाँ पर ए ऑप्शन हो जाएगा सही है ना। बिल्कुल है जो मोहनजोदड़ो जिन्होंने चुना बिल्कुल है सिंधु का कालीन सूती वस्त्र के एक टुकड़े का जो साक्ष्य मिला है वो मोहनजोदड़ो से मिला है। दोस्तों ये जो अपन प्राचीन इतिहास पढ़ रहे हैं और मोस्ट इंपोर्टेंट तीस प्रश्न है, ठीक है, तो ये जो आप कंप्लीट अवश्य देखें। सैंधववासी किस धातु से अपरिचित थे? सैंधववासी जो है किस धातु से अपरिचित थे दोस्तों, सभी जवाब दीजिए। पहली क्विज है दोस्तों भारत जीके की, और सभी जवाब देंगे तो आपके लिए और भी बेहतर क्विज है जो बेहतर मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न लाने की कोशिश करूंगा। और बिल्कुल है जो लोहा है जो सही आंसर हो जाएगा। सैंधववासी किस धातु से अपरिचित थे? लोहा से अपरिचित थे। बाकी है जो तांबा की उन्होंने खोज की थी, सोना और जस्ता भी है जो वे परिचित थे। अच्छा दोस्तों आगे की अगर बात करें तो सिंधु सभ्यता के किस स्थान में जल निकास प्रणाली का अभाव पाया जाता है? जी हाँ, तो इसका सही जवाब बिल्कुल है जो सी ऑप्शन हो जाएगा, कालीबंगा है जो जिन्होंने चुना बिल्कुल सही ऑप्शन है कालीबंगा। चलिए नेक्स्ट की अगर बात करें तो प्रश्न आता है बड़ा आसान भी है और जो इंपॉर्टेंट भी है। सिंधुकालीन मूर्ति जिसमें स्त्री के गर्भ से निकलता पौधा दिखाई दे रहा है या दिखाया गया है, ये कहां से प्राप्त हुई? सिंधु घाटी सभ्यता जो है सिंधुकालीन है और उनमें से जैसे हड़प्पा, लोथल, सुरकोटड़ा या रंगपुर।
तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल सभी का है जो जिन्होंने हड़प्पा चुना बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल। चलिए आगे की अगर बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न आता है। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, ताबूत में समाधान का साक्ष्य प्राप्त होता है। ताबूत में समाधान का साक्ष्य प्राप्त होता है। तो दोस्तों सभी जवाब दीजिए। हाँ जी, मोहनजोदड़ो से या लोथल से या रोपड़ से या हड़प्पा से? बिल्कुल है तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर, हड़प्पा से, है ना, बिल्कुल। चलिए सही जवाब है, ताबूत में समाधानों का साक्ष्य जो प्राप्त होता है वो हड़प्पा से होता है। चलिए आगे बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, आर्य शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है। दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है और सभी जवाब देवे, आर्य शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है, बिल्कुल यहां पर है जो सही जवाब कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल तो दोस्तों इसका सही जवाब जो हो जाएगा ऋग्वेद में, बिल्कुल सी ऑप्शन जिन्होंने चुना बिल्कुल सही है। देखिए दोस्तों आर्य शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख जो मिलता है वो ऋग्वेद में मिलता है। तो दोस्तों है जो आपको ये मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है जो बिल्कुल ध्यान में रखना है, ऐसे प्रश्न यदि पूछ लिए जाए तो भी आपको ध्यान में रखना है। और नेक्स्ट प्रश्न आता है, सबसे प्राचीन जो वेद है ये कौन सा है? दोस्तों इंपोर्टेंट प्रश्न आपके लिए लेकर आया हूं और आपको आपके द्वारा ये पसंद किए जाने चाहिए, आपको लाइक कर देना चाहिए वीडियो को, है ना। तो दोस्तों बिल्कुल इसका सही जवाब बिल्कुल है जो सभी का सही जवाब है, प्राचीन जो है ये ऋग्वेद है, ठीक है, बिल्कुल प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न आता है, क्या है कि वैदिक काल में कांचा व तांबा के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द था। तो दोस्तों बिल्कुल है तो यहां पर अयस हो जाएगा, है ना, बी ऑप्शन होगा। वैदिक काल में कांचा और तांबा के लिए प्रयुक्त होने वाला जो शब्द था उस समय क्या था? अयस था, ठीक है, अयस। चलिए नेक्स्ट अगर बात करें दोस्तों तो दस राज्य, दस राज्य युद्ध किस नदी के नदी के तट पर हुआ था? दोस्तों सभी जवाब दीजिए। देखिए सिंधु, सरस्वती, परुष्णी और गंगा। तो यहां पर है जो दोस्तों क्या हो जाएगा? परुष्णी, बिल्कुल सी ऑप्शन हो जाएगा सही उत्तर। दस राज्य युद्ध किस नदी के तट पर होता है हुआ था? हुआ था ये परुष्णी नदी के तट पर। चलते हैं आगे, अगला प्रश्न आता है, उत्तर वैदिक काल का वह यज्ञ जिसका संबंध रथ दौड़ से था। तो सही जवाब की प्रतीक्षा में हूं और इसका सही जवाब है जो हो जाएगा वाजपेयी यज्ञ, बी ऑप्शन। प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ा ना कि उत्तर वैदिक काल का वह यज्ञ जिसका संबंध रथ दौड़ से था, तो यह था वाजपेयी यज्ञ से। ओके, चलिए आगे अगर बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न आता है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, शिशु के जन्म के पूर्व किया जाने वाला संस्कार जो है ये कौन सा है? शिशु के जन्म के पूर्व किया जाने वाला जो संस्कार है वो कौन सा है?
तो यहां पर देखिए गर्भाधान संस्कार भी है, ठीक है, पुंसवन संस्कार भी है, सीमांतोन्नयन संस्कार भी है। अपन राजस्थान जीके में अपन ने संस्कार नहीं पढ़े हैं, तो दोस्तों संस्कार पढ़ेंगे अपन, ठीक है, आभूषण पढ़ेंगे उस समय संस्कार भी पढ़ लेंगे। तो है जो इसमें ये भारत जीके में बिल्कुल है जो इस प्रश्न का सही जवाब है जो डी ऑप्शन हो जाएगा, बिल्कुल जिन्होंने चुना बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की, अगले प्रश्न की अगर बात करें तो ये प्रश्न आता है वैश्य शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग कहां पर मिलता है? हाँ जी दोस्तों सभी जवाब दीजिए, वैश्य शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग मिलता है, ये जो बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और इसका सही जवाब कौन सा होगा? ऋग्वेद या ऐतरेय ब्राह्मण में या वासजनेयी वाजसनेयी संहिता में या गृहसूत्र में, और बिल्कुल है जो यही होगा सी ऑप्शन बिल्कुल। चलिए आगे इसका जो है दोस्तों देखिए वैश्य शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग है जो वाजसनेयी संहिता में मिला, ठीक है। चलिए भारतीय संगीत का जनक किसे कहा गया दोस्तों? इंपॉर्टेंट टू इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और भारतीय संगीत का जनक किसे कहा गया? सामवेद को, ऋग्वेद को, गंधर्व वेद को या यजुर्वेद को? बिल्कुल बहुत अच्छे, सामवेद को कहा गया है। कौन से? सामवेद को, बिल्कुल। चलिए आगे अगर बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न आता है उत्तर वैदिक काल के सर्वोच्च देवता कौन थे? दोस्तों उत्तर वैदिक काल के सर्वोच्च देवता जो थे वो कौन थे? प्रजापति या विष्णु या महेश या इंद्र? दोस्तों यहां पर ध्यानपूर्वक प्रश्न को पढ़ना कि उत्तर वैदिक काल के सर्वोच्च देवता जो थे वो थे बिल्कुल प्रजापति। बिल्कुल दोस्तों आपको ध्यान में रखना है और ये प्रश्न है जो बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए अगला प्रश्न है कि मैं कवि हूं, मेरे पिता चिकित्सक है तथा मेरी माता अनाज पीसती है, यह वाक्य किस वेद से मिलता है? दोस्तों मेरे पिता चिकित्सक मतलब कि वेद है, मैं कवि हूं और मेरी माता अनाज पीसती है, तो यह वाक्य है जो कहां से मिला? बिल्कुल ऋग्वेद से मिला। बिल्कुल दोस्तों ऋग्वेद, और जिन्होंने ऋग्वेद चुना बिल्कुल सही आंसर है। तो दोस्तों बिल्कुल है जो आपने साथ साथ में जवाब दिए उसके लिए आपका थैंक यू सो मच बिल्कुल दोस्तों। अच्छा नेक्स्ट प्रश्न है, कुल तीस प्रश्न है दोस्तों, और संगत संगम से तात्पर्य कौन सा है? संगम का अर्थ कौन सा है दोस्तों? यहां पर यहां पर इस इस क्विज के अंतर्गत संगम का तात्पर्य कौन सा है? वैसे संगम नदियों का भी होता है, लेकिन यहां पर दोस्तों देखिए दक्षिण भारत का राजवंश या तमिल भाषा के विद्वानों की सभाएं या दक्षिण भारत का प्राचीन नाम या फिर हिंदू धर्म ग्रंथ जिसकी रचना तमिल भाषा में हुई। तो दोस्तों यहां पर बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। तमिल भाषा के विद्वानों की सभाओं को संगम कहा जाता था, ठीक है। चलिए प्रथम संगम के अध्यक्ष कौन थे दोस्तों, ये बताना है, प्रथम संगत के अध्यक्ष कौन थे?
तो दोस्तों इसका सही जवाब है जो बिल्कुल अगस्त्य ऋषि। प्रथम संगत के अध्यक्ष दोस्तों कौन हुए थे? अगस्त्य ऋषि हुए थे, ठीक है, अध्यक्ष अगस्त्य ऋषि, ठीक है। अच्छा तो दोस्तों देखिए संगम जो है ये परिषद हुआ करती थी और इसका आयोजन किस राज्य के संरक्षण में हुआ था? तो दोस्तों ये आपको ऐसे मतलब इस प्रकार ध्यान रखना है, पांड्य राज्य के संरक्षण में हुआ था, ठीक है। और संगमकालीन कवियों द्वारा उल्लिखित अंतिम चेर जो शासक था वो कौन था? नेदुन जेरल आदन था दोस्तों, नहीं सेन गुटवन था दोस्तों। ये ध्यान रखें कौन सा संगमकालीन जो कवियों द्वारा उल्लिखित जो अंतिम चेर शासक था ना वो था सेन गुटवन था दोस्तों, ठीक है, ये अवश्य ध्यान रखना। तो दोस्तों अपने जो मोस्ट इंपोर्टेंट तीस प्रश्न कंप्लीट हो चुके हैं। दोस्तों आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो जरूर है जो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और ये क्विज है जो आप आपकी दोस्तों आज की क्विज जल्दी जल्दी मैं जो कंप्लीट कर दी है, क्योंकि दोस्तों तीस मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है और जो इसमें जो जल्दी मैं अपने जो उत्तर दिए आपने और है जो मैंने भी कंप्लीट करने की कोशिश की। तो दोस्तों ये भारत जीके की पहली वीडियो और आपको अच्छी लगी हो तो इस लाइक जरूर कर दीजिएगा इसे, और आप जरूर बताएं कि भारत जी के जो अपने इस प्रकार से मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न आने चाहिए आगे भी या नहीं। दोस्तों पीटीटी के लिए ये अलग से जरूर मैं अपलोड करने की कोशिश करूंगा। और दोस्तों अपना है जो राजस्थान जीके है जो कल सुबह नृत्य पढ़ेंगे और नृत्य दोस्तों भाग टू रहेगा, ठीक है, राजस्थान जीके का भाग टू रहेगा। और कल जो शाम को रहेगी वो रहेगी प्रश्नोत्तरी नृत्यों पर, राजस्थान के लोक नृत्यों पर रहेगी। तो दोस्तों आप सुबह की वीडियो अवश्य देखना और शाम को लाइव फिर से जरूर आ जाना, ताकि आपकी है जो लोक नृत्य से संबंधित जीके है जो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद और आप बने रहिए RAJASTHAN CLASSES के साथ। और दोस्तों ये जो सूचना आपको दे दूं कि ये जो पीटीटी एग्जाम है इसकी डेट है जो आगे खिसका दी गई है, दस मई को आगे कर दिया गया है। तब तक हमें पता नहीं चलेगा जब तक कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाए। जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा आपको सूचित कर दिया जाएगा। और दोस्तों बीएसटीसी के फॉर्म है जो अभी स्टार्ट नहीं हुए, मई माह में संभवित है बीएसटीसी के फॉर्म स्टार्ट होने की। तो दोस्तों आपके शायद ऐसे ही ऐसे ही जो क्वेरीज थी मैंने बता दी है। और दोस्तों आप सभी का प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद।